नमस्ते मित्रों जैसीराम जैरेवर्द तो मित्रों आज हम यहां बात करेंगे श्री राजी विख्षीजी की जो के महानकरांतिकारी थे आज ही के दिन उनका जनम दीवस भी है आस्तिस तारीक है ना तो आज के ही दिन उनका जनम दीवस भी है और आज के ही दिन उनका बलीदान दीवस भी है सोचिए मतलब यह इक्तफाक है क्या है जिस दिन उनका जनम हुआ ठीक है और उसी दिन उन्होंने बलीदान भी दे लिए इस भार्तवर्स के लिए खेर मैं यहां पर बात करना चाहूँआ कि मेरे जीवन में क्या बदलावाया मैंने क्या चीज़ सीखी भाई उस समय मेरे मित् कोई आख उनला पर लिट गोखाने को है पूर्य-पूर्य दिन व्याख्यान सुनता रहता था अर खाना भी खाना था फटावर खापीके दूर करता था वेकर उनके सुनता रहता था तो मुझे पहली बार उनसे पता चला था यह जो जनगन मन वाला उस तरीके से बताता है ना जब स्वाभिमान आपके अंदर जाकता है और पीडा जो हमारे करांती कारियों के भीतर थी जो उस समय के जो लोग थे जो लड़े थे उस इंडिया कंपनी से लड़े थे सोचिए बाद में भारत वर्ष का नाम इंडिया रख दिया गया लेक लेकि ही है थे लोग एक मतलब दुनिया में पहले सोचता थे कि हम पहुत देश बगत तरीके के लोग लेकिन ऐसा नहीं देखा मने जब राजी ने बताया कि हाँ पर इंडिया बहुत तुम इस देश को मतलब की गुलाम वह चले गए भाई आज भी तुम गुलाम निया सब का प्रियोग निक्या दोस्तों आप सोच लीजे 2008 क्या सपास की बात है तब से लेकत आज तक मैं इंडिया सब्का प्रियोग निक्राइब यदि मेरा सामने कभी बी कोई इंडिया सब्द बोलता है तो मैं जी बोलता कि तू आज भी गुलाम नहीं तुम सब्तंत रहे तिरा कर थोड़ी दिन बाद मैं यह उसको स्विकार कर लेंगे यह मौसलिम कांस लेकर अंग्रेश काल तक आज तक का यह पूरा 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 कड़वा यह सचने के सत्ते हैं और मैं अपने काफी जाता सो बागे साली मानता हूं कि मैं राजी दिख्षीजी से मुलाकाट मैं मिल अंतिकारी थे तो आप सारी युवा उने एक खटा वो सारो तरब से घेलिया राजी दिख्षीजी को कुछ पूछ रहा कोई पूछ रहा मैंने भी दो दिन बाद पूछी और मैं पहली वारा राजी दिख्षीजी मिला था बाजवाम इमान का जब निर्मान हो था उस समय के मिला उनको देखा लेकि कुछ पूलों के लिए ही मतलब ऐसे महानात मैंने दोस्तों कभी कबार पैदा होती हैं सच बताता हूं जो समझोता नहीं करते हैं बिलुकुल भी चाकुछ भी हो यह चीज मैंने वहां से धान के राजी दिख्षी से मैं कभी भी अपने जिवन मां स समझोता नहीं करता भाई जा सारी दुनिया भीड कर चल रही हो भीड के विप्री चलना तो चलने को त्यार रहे तो मैंसा यह गुण मैंने राजी देशी प्राप्त किया है ठीक ना और मैं यही कहुँगा कि भाई अपने स्वाभिमान को मार के मत जीओ भाई ठीक ना तु पारे एक लोग तंत्र चल राइस देश के अंदर जो कि कायरो वाला तंत्र है और उसके अनुसार और उसके समीधान के अनुसार इस देश का बेड़ा करक्टर की यहां पर हर उस चीज को मतलब की इंडिया क्या है इंडिया कौन में किसी महिम्मत नहीं सुप्रीम कोर्ट मे ना यहां की जनताम है कि इंडिया सबको अटाया जाए और भारत वर्ष नाम फिर से रफाजल स्रेश्ट नाम भाई गुलामी का नाम नहीं हिंदुस्तान भी गुलामी का नाम है इंडिया नाम भी आपको आहरानी होगी इंडियों पढ़ लेना पतल जाएगा भारत वर्ष कुछ भी पढ़ लो घर जंग आरे पूत्र आरे बनने कोई का आगया किसी कोई पढ़ लो तो आरे का निवास्तान तो भाई आरे वर्ष कलायागा लेकिन आज तो 99% कोई है वह इमान है और स्वाइमान है नहीं देश के लिए समझोता कर जाते हैं यह ना ऐसे सिर्फ तरीक सब्सक्राइब करते हैं यहां से निकल जाओ जो आत्मनों निकापने अपने इच्छा से निकाल दो या फिए देश के लड़ते लड़ते मर जाओ सब्सक्राइब करते हैं तो यह चीजा बारे में आप लोग उनको पढ़िए सुनिए समझेए आपको अच्छी जानकारी मिलेगी उनको यदि आप समझते हमको पढ़ते हैं तो ठीक है और एक चीज़ बतायता हूं मैं राजी देशी पहली बार जब मैंने सुना दना रोग सुनिकाल आता है मैं ब्यायम करता हूं मैं सुनिक्राइब मेरा सुक्षम सब्सक्राइब करें इस लिए को पढ़िए उनको समझीए और आगे बढ़िए और पेदेश मनुस्वमर्ती और सत्यात परकाश पुस्तक जरूर पड़िये ठीक ना संपूरता आजाएगी हर चीज में इसी दोगले की मांसिक्ता में नहीं आओगे फिर आपका बीवी ठीक ना दिखावे से बचाओगे फाल्टेवा ड्राम से बचाओ और एक चीज बताता हूं किसी के सब्सक्राइब ने में लिए और अच्छा को रहा है अच्छा है उसको सही जो गरो उसका साथ तो बुरा है थीक डूर से पड़ीर करो और ऊच्छा हो जागा समाज का जो जो अहित करते हैं समाते हैं नुक्सान करते हैं यह गरदन उडान में भी कोई आपत्ती नहीं होनी छीए ठीक है न यह चीज़ा भाई मैं यह को पढ़िए सुनिए समझिए और देश्मक्त बनिए कि जरूरी है आज कल कोई निया भाई आज कल तो गुलामी सुविकार करें बैठें आज भी ठीक है तो ठीक है नमस्ते जह सीरम जह रहे हैं